बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम एवरीवन, कैसे हैं सब? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो आज का हमारा lecture नंबर 21 है जिसमें हम स्टडी करेंगे partsofspeech के पार्ट टू यानी कि प्रोनाउन को। Pronoun replaces noun. Pronoun noun को रिप्लेस करते हैं, यानी कि नाउन की जगह प्रोनाउन को प्लेस किया जाता है। एग्जाम्पल से समझते हैं कॉन्सेप्ट को। Ali went out, Ali went out, he had some work. पहले सेंटेंस में हमने क्या यूज किया? एली यूज किया, यानी कि एक नाउन यूज किया, एक पर्सन का नेम यूज किया। सेकंड में हमने क्या यूज किया? ही यूज किया, यानी कि एक प्रोनाउन यूज किया, जिस प्रोनाउन ने नाउन यानी कि एली को रिप्लेस किया। Ali went out, he had some work. बस आपने ये चीज याद रखनी है कि देखें आपने नाउन को, प्रोनाउन को कहाँ यूज करना है, नाउन की रिप्लेसमेंट में यूज करना है। Faisal Mosque is in Islamabad, it is a beautiful monument. देखें पहले में हमने क्या फैसल मॉस्क यानी कि एक जगह का, एक चीज का, एक स्पेसिफिक चीज की तरफ इशारा किया हमने, एक स्पेसिफिक मोनूमेंट की तरफ इशारा किया हमने। और दूसरे में हमने क्या यूज किया, फैसल मॉस्क की जगह इट यूज किया, यानी कि हमने नाउन को प्रोनाउन से रिप्लेस किया गया, रिप्लेस कर दिया। फैसल मॉस्क, मॉस्क को यहाँ पे कौन से प्रोनाउन से रिप्लेस किया गया है, इट प्रोनाउन से रिप्लेस किया गया है। और एली को कौन से प्रोनाउन से रिप्लेस किया गया है, ही प्रोनाउन से रिप्लेस किया गया है। Types of pronoun. There are four types of pronoun: reflexive pronoun, indefinite pronoun, possessive pronoun, and last one is relative pronoun. Reflexive pronoun. Reflexive से ही आपको ये थोड़ा अंडरस्टैंड कर देना चाहिए, बल्कि थोड़ा सेंस बना लेना चाहिए कि रिफ्लेक्शन, रिफ्लेक्सिव का क्या मतलब है, रिफ्लेक्शन यानी कि किसी ऑलरेडी यूज प्रोनाउन की रिफ्लेक्शन, रिफ्लेक्शन को क्या आप कहेंगे, रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन, यानी कि himself, herself, itself, yourself, yourself, ourselves and themselves. देखिए he made the tea himself, उसने अपने लिए चाय बनाई, उसको किसी तीसरे बंदे या चौथे बंदे की ज़रूरत नहीं रही, किस, उसने किसी और से रिक्वेस्ट नहीं की कि आप मुझे चाय बना दें, बल्कि उसने खुद से ये काम किया। He made the tea himself. They will, they will enjoy themselves in the cricket match. They don't much, they don't need much more company to enjoy themselves. उन्हें किसी ज़्यादा कंपनी की ज़रूरत नहीं थी, बल्कि वो अपने अपने आप के साथ ही खुश थे। मतलब दो तीन फ्रेंड्स का ग्रुप, सपोज कहें कि तीन फ्रेंड्स का ग्रुप है, ठीक है, वो किसी पार्टी में गए, किसी क्रिकेट मैच में गए, तो उन्होंने ये नहीं देखा कोई हमारे साथ है या नहीं है, बल्कि वो तीनों आपस में ही बहुत ज़्यादा खुश थे, यानी उन्होंने अपनी ही कंपनी को इंजॉय किया। देखिए आपने सेल्फ और सेल्फ से कंफ्यूज नहीं होना। सेल्फ और सेल्फ का कॉन्सेप्ट सिंगुलर और प्लूरल के कॉन्सेप्ट से मैच करता है, यानी कि सिंगुलर के साथ आप सेल्फ यूज़ करेंगे और जो प्लूरल होंगे उनके साथ आप सेल्फ यूज़ करेंगे। देखिए ही एक सिंगुलर नाउन था, सिंगुलर प्रोनाउन था, तो सिंगुलर प्रोनाउन के साथ हमने क्या यूज़ किया? हिमसेल्फ यूज़ किया। और दे एक प्लूरल प्रोनाउन था, तो प्लूरल प्रोनाउन प्रोनाउन के साथ हमने क्या यूज़ किया? देम सेल्फ यूज़ किया, सेल्फ यूज़ किया। इनडेफिनेट प्रोनाउन, इनडेफिनेट प्रोनाउन का क्या मतलब है? इनडेफिनेट, डेफिनेट नहीं बल्कि इनडेफिनेट। इनडेफिनेट का क्या मतलब होता है कि आप किसी पर्सन की आइडेंटिफिकेशन या किसी चीज़ की क्वांटिटी के बारे में आप श्योर नहीं हैं, आपको नहीं मालूम है कि वो कौन सा शख्स है, आप किसी चीज़ के बारे में नहीं मालूम है कि ये चीज़ कितनी क्वांटिटी, कितनी मिकदार में मौजूद है, तो आपने हमेशा इन टाइप प्रोनाउन की इन टाइप का यूज़ करना है, यानी कि इनडेफिनेट प्रोनाउंस का यूज़ करना है। कुछ इनडेफिनेट प्रोनाउंस को देख लेते हैं, जैसे few, all, each, one, every one, someone, anything, both, some, much, none etcetera. Someone came to meet you, someone came to meet you. देखिए आपसे कोई कहता है कि आपसे मिलने कोई आया था, ठीक है, अब आप नहीं जानते कौन आपसे मिलने आया था, उस बंदे ने ना अपना नाम बताया ना ऐसी कोई चीज़ बताई है जिससे उसकी आइडेंटिफिकेशन हो सके, तो समवन से आप आइडेंटिफाई नहीं कर सकते। इसी वजह से आपने उस शख्स के साथ क्या यूज़ किया? समवन यूज़ किया कि someone came to meet you, कि आपसे कोई शख्स मिलने आया था। अब आपको नहीं पता कि कौन आपसे मिलने आया था। Both came out of the movie, दोनों ही मूवी छोड़ के बाहर आ गए। अब नहीं जानते आप कि किन किन दोनों के बारे में बात की जा रही है। मूवी देखने के लिए तो वहाँ पे बहुत सारे लोग मौजूद थे, अब आपको नहीं मालूम है कि कौन से दो लोग, तो आपने कौन से प्रोनाउन का यूज़ किया है? बोथ प्रोनाउन, यानी कि इनडेफिनेट प्रोनाउंस का यूज़ किया है। Possessive pronouns, when you want to show hold over something you can use possessive pronoun, यानी कि आप किसी चीज़ के बारे में बताना चाहें, हाँ ये मेरी है, इसके ऊपर मेरा होल्ड है, ये मेरी अपनी चीज़ है, तब आपने क्या यूज़ करना है? पॉजेसिव प्रोनाउंस को यूज़ करना है। कुछ पॉजेसिव प्रोनाउंस को देख लेते हैं, yours, mine, his, hers, their, my, its, her, yours और theirs etcetera. Yours are the best dresses, आपके ड्रेसेस बहुत अच्छे हैं। His car is the best car in the town, his car उसकी कार, ठीक है, ये एक पॉजेसिवनेस, एक होल्ड शो किया जा रहा है कि ये उस शख्स की कार है, और उस शख्स के रिलेट करके क्या कहा जा रहा है कि his car, कि उसकी कार बेस्ट कार है इस पूरे टाउन में। रिलेटिव प्रोनाउन, रिलेटिव प्रोनाउन देख लेते हैं, whose, that, which, who, whom etcetera. मतलब ये रिलेट करते हैं किसी दो चीज़ों को एक दूसरे से कनेक्शन, कनेक्ट करवाते हैं। The dress we saw yesterday was good, देखें the dress we saw yesterday, जो ड्रेस मैंने कल देखा वो बहुत अच्छा था, कल से कनेक्शन शो हो रहा है, ठीक है, कि ड्रेस वो आज और कल के दरमियान क्या कनेक्शन शो कर रहा है कि वो आज बैठ के ये बात कर रहा है कि मैंने जो कल ड्रेस देखा था वो बहुत अच्छा था। My friend who came yesterday has left, ये भी ये भी वापस वो एक कनेक्शन शो किया जा रहा है पास्ट में कि मेरा फ्रेंड जो कल आया था वो वापस चला गया था। My friend has who came yesterday has left. Suppose आपका फ्रेंड कल आया है, कल एक बजे आया है तो आज वो सुबह आठ बजे वापस चला गया, तो तब आपने क्या कौन सा कॉन्सेप्ट कौन सा सेंटेंस यूज करना है यहाँ पे? My friend who came yesterday has left, यानी कि रिलेटिव प्रोनाउन को आप रिलेट कर रहे हैं किसी चीज़ को, किसी चीज़ का कनेक्शन शो कर रहे हैं, रिलेशन शो कर रहे हैं। Thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।